नमस्कार मित्रो, मैं आलोग कुमार आज आपके सामने एक एनालीसिस लेकर आया हूँ, कहा गया है health is wealth, स्वास्त धन है, स्वास्त ही धन कैसे हो सकता है? हम इस विशय को समझने की जब कोशिश किये, तो हमें लगा कि यह विशय आप सभी के पास भी, आप सब तक भी पहुँचना चाहिए, और इसलिए मैंने जब यह एनालीसिस किया, तो यह बात, जो भी बाते मेरे सामने आई, वा सब कुछ आपके सामने मैं करने जा रहा हूँ लेकिन यह समझने के लिए यह एनालीसिस इतना महत्पुर्म है, यह वीडियो बिल्कुल अन्तन तक आपको बिल्कुल ध्यान से बिना एसकीप किये, बिना हटाए देखना होगा और जब आप यह पूरा वीडियो बिल्कुल बिना escape किये देखेंगे तभी आपको यह analysis समझ भी आएगी तो मित्रो सबसे पहले हम जब इस बात को जानने की कोशिश किये health is wealth तो हमने यह पाया कि health is wealth स्वास्थ धन है या कैसे हो सकता है मैंने यह पाया कि health is health स्वास्थ स्वास्थ है and wealth is wealth धन धन है स्वास्थी धन नहीं हो सकता है लेकिन अगर किसी ने कहा किसी ने माना या हम सब या मानने लगे तो कई न कई इस बात में कुछ सच्चाई भी है कि आखिर में स्वास्थी धन क्यों है तो यहाँ बात भी हम आपको समझाने की कोशिस करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहूंगा, वह है health is health, स्वास्थ स्वास्थ है, इस विजर को हम जब समझने की कोशिस करते हैं, तो हम यह पाते हैं कि स्वास्थ स्वास्थ है और इसके दो रूप है, एक तो physical health का हैं जिसे हम, और दूसरा जिसे हम mental health का है, फिजिकल health का analysis हम कैसे करेंगे, तो हमने यह पाया, कि एक ही वजन का व्यक्ति हम देखते हैं, अगर दो व्यक्ति के बीच तुन्ना की जाती है, जैसे गेम भी होती है, कुस्ति भी होती है, जो वजन के अधार पे होती है तो उसमें किस वजन में कौन जीतता है तो इस तरह से हार जीत तै की जाती है ठीक वैसे ही कई बार हम यह देखते हैं कि देखने में दुबला पतला वेक्ति वजन में कम यक्ति अपने से वजन में ज्यादा देखने में अपने से ज़्यादा मोटे व्यक्ति को पराजित कर देता है आखिर यह क्यों होता है क्या हमने कभी यह समझने का कोशिश किया हमें यह समझना होगा क्योंकि इस बात में इतनी ताकत है जो इन सभी विशयों को समझाते हुए हमें एक निश्कर्ष पर भी पहुचाता है जो हमारे जीवन में एक नई उर्जा का संचार भी करता है और हमें बिना किसी भ्रह्म में डाले सभी बातों को बिल्कुल ठेक ठेक से प्रमानित करता हुआ महसूस होता है इसलिए यह वीडियो बिल्कुल पहले भी मैं आपसे बोल चुका हूँ कि अंत अंत तक देखिएगा तभी आपको यह वीडियो यह एनालीसिस के रूप में जो भी बाती कही गई है यहां पे वह सब कुछ आपके समझ में आएंगी और आप किसी नेदने तक पहुच पाएंगे तो मित्रो आखिर ऐसा क्यों होता है कभी हमने यह सोचा है कि कोई व्यक्ति अपने वजन के अनुपात में ज्यादा वजन उठा लेता है और कोई व्यक्ति अपने वजन के अनुपात में ज्यादा वजन नहीं उठा पाता है हम स्वस्त किसे कहेंगे जब हम अपनी आखों से देखकर किसी को स्वस्त करने की कोशिश करते हैं तो हम क्या महसूस करते हैं जिसे हम मोता महसूस करें जिसे हम मोता देखते हैं, जिसका नाक नक्स ज़्यादा हमें सुंदर दिखता है, रंग चमकीला दिखता है, हम उसे स्वस्थ कर देते हैं और कोई व्यक्ति अगर दुबला पतला दिखे, तो उसे हम स्वस्थ महीं मान कर चलते हैं जबकि वास्तविक्ता तो यहां कुछ होरी करती है, वास्तविक्ता यह बता रही है, यह वल अगर हम पहले फिजिकल हेल्थ की अगर हम बात करते हैं, सारेधिक रूप से हम स्वास्त की बात करते हैं, जो भौतिक रूप से हमें दिखता है, उसके अधार पर जो हम बात करते ह तो वहां हम यह पाते हैं कि कोई व्यक्ति अपने वजन से ज़्यादा वजन को उठा लेता है और कोई व्यक्ति अपने वजन से बराबर या अपने वजन के तुल्ला में बहुत कम वजन भी नहीं उठा पाता है तो इसलिए हमें यहां त्वस्त किसे समझना होगा, कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा तेज दोर लगा लेता है, जबकि वह देखने में दुबला पतला होता है, वह बहुत लंबी दोर लगा लेता है, बहुत लंबे समय तक बहुत तेज दोर सकता है, और कोई व्यक्ति जो दे वह थोड़ी सी दोड़ लगाने के बाद हाफमे लगता है, कि हम उसे स्वस्त कहेंगे, देखने में मोटा है, इसी पतले विक्ति के मुकाबले वह ज्यादा मोटा दिखता है, फिर भी सारीरिक्ष चम्ता के अधार पर यहां हम आख सकते हैं, कि किसकी चम्ता ज्यादा है, और किसकी कम, वैसे ही जब हम mental health की बात करें, बहुत बार कोई व्यक्ति हमें ऐसा दिखता है, जो देखने में दुबला पतला होता है, हम मान कर भी या चलते हैं, कि स्वस्त शरीर में ही स्वस्त मन मस्तिस्त निवास करता है, जबकि इस बात के कई प्रमान हमारे सामने आते हैं, कि कई बार कोई व्यक्ति सरीर से स्वस्त नहीं होता है, फिर भी mental स्वस्त की बात करें हम, बौधिक अस्तरपरवा काफी स्वस्त होता है, काफी मजबूत इस्थिती में होता है, आज के समय में हम बात करें, या पुराने जमाने में भी प्राचीन समय में भी ऐसे कई उधारन हमारे सामने आते हैं, जैसे अश्ता वक्त के बारे में हम बात करते हैं, आठो अंग से वो दिव्यांग थे, फिर भी उनकी जो बौधिक छमता थी, उनका जो ज्यान था, जो तक की जाती है, तो वे उस समय के जो लोग भी थे, बौधिक संपदा के हिसाब से, उनमें कहीं न कहीं सबसे ताकतवर थे, तो इसलिए हमने mental health और physical health को दो भागों में बाटा, और दोनों को बिल्कुल अलग-अलग रूप में समझने और आपको भी समझाने का कोशिस करना ज्यादा जाइज समझा, और इसलिए मैं यह बात यहां कर रहा हूँ, तो वहाँ पे हम यहां देखते हैं कि जो mental health होता है, हम किस बात को किस अस्तर पे समझते हैं, और दूसरे किसी को किस तरीके से समझा पाते हैं, कई बार हमारी बाते बहुत से लोग को इतनी करभी लवियाती है, कि हमें विरोध का सामना करना पड़ता है, आखीर ऐसा क्यों होता है, है तो की हमें कहां क्या बोलना चाहिए प्रकांते हिससे वात का मुल्यांकन नहीं किया होते हैं हम यह समझने होती bleak यह हम जो कुछ बी अच्छा समझते थे यह में तो उसे लोगों को ठीक वर्भ्य सही नहीं समझा कि आखिर कोई वक्ता जिशकी बातों को बहुत लोग सुनते हैं और कोई ऐसा क्यां बोल जाता है जिसकी बातों को पसंद नहीं करता है दिरे दिरे उसे कुल सुनना भी नहीं चाहता है कि इसलिए mental health और physical health यहां पर हम अपसे चर्चा करना जाइस समुजह और कर रहे हैं, दूसरा है, जो हमने टॉपिक रखा था, wealth is wealth, तो इसके भी हमने दो भाग के हैं, जो धन है, धन धन है, क्यों कर रहे हैं, धन के हम, संपदा कहें संपत्ती कहें यह सब बाते लगबग एक तरह की हो याती है लेकिन इसका रूप जब हम इसे बाटमे की कोशिश करें तो यह दो भागों में हमें दिखता है एक तो जो होता है भौतिक रूप में दिखता है फेजिकल जिसमें हम गोड़ा, गाड़ी, बंगला, रुप्य पैसे, तुना, चांदी, धन, संपती के तोर पर देखते हैं और दूसरा होता है, मेंटल वेल्थ, जो बौधिक संपता जिसे हम बोलें, तो बौधिक संपता की भी महत होती है, काफी महत होती है, कई बार कम भौतिक संपता होते हुए भी, अच्छी बौधिक संपता के वज़ा से कोई व्यक्ती बहुत अच्छे मुकाम को हासिल कर लेता और कई बार बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा नहीं हो पाता है या असफलता का सिकार भी हो जाता है तो कहीं न कहीं हमारा यह जो वेल्थ है जो भौतिक रूप में हमें दिखता है यह मेंटल वेल्थ के रूप में जुड़ा हुआ है हम सब के साथ अब यह अलग बात है कि कोई व्यक्ति mental wealth के तौर पे बौधिक संपदा के तौर पे इन सब चीजों को ज़्यादा महसूस करता है वास्तों में कोई व्यक्ति केवल भौतिक संपदा को हासिल करने में अपने पूरे mental wealth जिसे हम कहें जो बौधिक उसकी जो संपदा है उसका उप्योग करते हुए दिखता है तो कोई व्यक्ति बहुत कम भौधिक संपदा होते हुए भी और mental health से चाहे तो वह काफी ज़्यादा बहुतिक संपदा बना भी सकता है फिर भी वह उससे दूर रहना चाहता है क्योंकि उसे पता है कि जो भौधिक संपदा है उससे बनाते हुए और लगातार उसे और ज्यादा बढ़ाते हुए हम किस तरह के उल्जनों का और सामना करते हैं और वास्तों में वह हमारे लिए कितना सुकून देने वाला है या नहीं देने वाला है वह इन सब बातों को म चुक्तर ॥े आपसे बात करने जाइज समझा ये इस विश्दे descriptions के साथ आप भी समझ सके यहीं हमारी कोसिस है तो जो हेल्थ सौझबात कोई के जलूरी presents औरहा वह स्वास्तितल है क्यों माना गया है इस बात पर नहें आधा हूं करता होगा कितना पीड़ा महसुस करता हुगा अपने शरीर के रूप में अपने शरीर के वजह से Запขब्सक्राइब कर वैसे समय में जब भी आपकिसी भ्यक्रेवटी से बात करेंगे जो ऐस्वस्थ है सारीदिक रूप से किसी ना किसी प्रिया से ग्रसित है तो वह यहीं आपसे बताएगा स्वास्थी धन है और इसलिए हम इस वीडियो पर क्या विश्लेशन आपके सामने लेकर आए विश्लेशन या एनालेसिस आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट कर जरूर बताएं और अगर या एनालेसिस आपको अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आपने हमारा चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यह चैनल भी सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि जैसे ही कोई वीडियो पॉलिक हो तो उसकी सूचना भी आप त हुआ है